हेलो सो आप लोग, मेरा नाम है अकरम और आज इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं Samsung Galaxy A55 के बारे में। और ये जो स्मार्टफोन है अल्ट्रा सीरीज़ के बाद जो प्रीमियम सीरीज़ है सैमसंग की, तो वो सीरीज़ है और प्राइस भी रेंज भी लगभग फोर्टी फाइव थाउजेंड के अंडर आता है। तो इसकी Unboxing से जो यहाँ पे शुरू करने वाले हैं, तो Unboxing की अगर मैं बात करूँ तो बॉक्स के अंदर जो कंटेंट आपको देखने को मिलता है, सिर्फ एक यूज़र गाइड जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, एक टाइप सी केबल और एक इंजेक्शन पिन दिया गया है। फ़ोन काफ़ी प्रीमियम है, बहुत ही प्रीमियम लुक जो है यहाँ पे देता है। साथ में यहाँ पे इस बार जो है कंपनी ने यहाँ पे मेटलिंग मेटल फिनिशिंग जो है यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो इसका प्रीवियस वर्जन था उसमें प्लास्टिक इस्तेमाल किया गया था, साथ में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का protection, I P sixty seven water and dust resistance भी है। चार कलर ऑप्शन में आपको मिलेगा मार्केट के अंदर, अलग अलग कलर अवेलेबिलिटी के ऊपर डिपेंड है। साथ में कैमरा की अगर मैं बात करूँ तो आपको मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का मिलता है और इसका अल्ट्रा वाइड कैमरा जो है 12 मेगापिक्सल का, 5 मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस और 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। डिस्प्ले की अगर मैं बात करूँ 6.60 इंच का जो है यहाँ पे फुल एच डी प्लस जो है एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। साथ में इसके अंदर माइक्रो एच डी कार्ड भी सपोर्ट है वन टेराबाइट तक। यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का इन्फिनिटी डिस्प्ले मिलता है, साथ में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है जो कि twenty five watt fast charging को सपोर्ट करता है। बैटरी बहुत ही ज़बरदस्त है, आपको जो है एक दिन का मतलब बहुत ही आराम से जो है बैटरी बैकअप जो है यहाँ पे आपको मिल जाएगा। साथ में वन ईयर नहीं फाइव ईयर का सिक्योरिटी अपडेट भी जो है यहाँ पे सैमसंग देने वाली है। और नॉक्स का आपको जो सिक्योरिटी तो आपको मिलता ही है, मतलब काफ़ी सिक्योर ये जो फ़ोन है बहुत ही सिक्योर फ़ोन है। यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही बेहतरीन कलर के अंदर जो है ये आता है। और इसका जो वेट की अगर मैं बात करूँ, लगभग इसकी जो थिकनेस है eight point two M M है, दो सौ तेरह ग्राम का जो है ये वेट कैरी करता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया इसकी डिस्प्ले बहुत ही ज़बरदस्त है। यहाँ पे आपको वन थाउजेंड नीट्स की जो है यहाँ पे ब्राइटनेस मिलती है, मतलब ये आईफोन 14 को भी जो टक्कर मार सकता है। और इसके जो Performance है, जो आईफोन का 15 प्रो मैक्स है, उसकी क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ, डिस्प्ले की क्वालिटी, उससे भी बेहतरीन क्वालिटी आपको इस Samsung Galaxy A55 के अंदर देखने को मिलता है। साथ में इसके अंदर जो चिपसेट दिया गया है एक्सोनस का 1480, जो कि चार नैनोमीटर का चिपसेट है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, जो कि यहाँ पे चार कोर जो है two point seventy five giga hertz के कोर्टेक्स ए सेवेंटी फोर और चार कोर जो है यहाँ पे टू पॉइंट ओ गीगा हर्ट्ज़ के कोर्टेक्स A55. तो बहुत ही मतलब ज़बरदस्त है, Performance भी बहुत ही अच्छा है। मतलब अगर आपको हाई एंड गेम भी अगर आपको खेलना है तो बड़े आराम से जो है आप इसे खेल सकते हो। साथ में इसमें एक सौ अट्ठाईस जी बी की आपको मेमोरी मिलती है, स्टोरेज मिलती है, एट जी बी रैम है और दूसरा वेरिएंट है दो सौ छप्पन G B eight G B RAM और आपको बारह जी बी रैम वाला भी जो है यहाँ पे वेरिएंट आपको मिल जाता है। फ़ोन के अंदर ओ एस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे एंड्रॉयड 14 और वन you आई 6.1 जो है यहाँ पे आपको मिलता है इसका ऑपरेटिंग सिस्टम।
यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही बढ़िया है सैमसंग का, और ये हैंग बिल्कुल भी नहीं होगा क्योंकि ये बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर जो है यहाँ पे दिया गया है। साथ में I P sixty seven जो वाटर रेसिस्टेंस आपको मिलता है वो भी काफ़ी कमाल का है। यहाँ पे फ़ोटो आप देख सकते हो, इसका जो रियर कैमरा है 15 मेगापिक्सल का, जो कि एफ वन पॉइंट एट एपर्चर वाला जो है आपको सेंसर मिलता है, और P D F optical image stabilization भी जो है यहाँ पे आपको मिल जाता है। और यहाँ पे अल्ट्रा वाइड एंगल की अगर मैं बात करूँ जिसके अंदर सेंसर लगा हुआ है, 12 मेगापिक्सल का सेंसर है जो कि एफ टू पॉइंट टू एपर्चर वाला सेंसर इसके अंदर दिया गया है। मैक्रो भी काफ़ी कमाल का है। यहाँ पे आपको जो फ़ोटो के अंदर जो कलर जो देखने को मिलता है एकदम नेचुरल कलर, सेचुरेशन भी काफ़ी अच्छा है, कलर भी बहुत ही ज़बरदस्त जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। मतलब कैमरा के मामले में भी ये फ़ोन जो है सबको जो है यहाँ पे पीछे छोड़ सकता है। बड़े बड़े फ़ोन जो कि नब्बे हज़ार, एक लाख, एक लाख के ऊपर के जो स्मार्टफोन है, जैसे कि मैं सैमसंग की अल्ट्रा सीरीज़ की बात करूँ या आईफोन एप्पल की सीरीज़ की बात करूँ जो 15 सीरीज़ है, उसके भी कैमरा क्वालिटी को ये जो है काफ़ी हद तक जो है टक्कर मार सकता है। और ये जो वीडियो आप देख रहे हो फोर के थर्टी एफ पी एस पर शूट किया हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी जो है यहाँ पे देता है। और यहाँ पे आपको जैसे कि मैंने आपको बताया जो ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन दिया गया है, और जो अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है उसके अंदर आपको इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन जो है देखने को मिल जाता है। मतलब यहाँ पे वीडियो क्वालिटी भी काफ़ी ए वन, मतलब डी एस एल आर लाइक आप कह सकते हो। और ये जो वीडियो आप देख रहे हो ये ten eighty P sixty F P S पर जो है यहाँ पे शूट किया हुआ है, ये भी काफ़ी कमाल का है। यहाँ पे आप देख सकते हो सेचुरेशन, कलर, जो बैलेंस है कलर का वो भी काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। साथ ही में ये फ़ोन की अगर मैं बात करूँ तो आपको फाइव जी तो आपको मिलता ही है, ई सिम का सपोर्ट जो है यहाँ पे मिलता है, हाइब्रिड ड्यूअल सिम का जो है यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है, वाईफाई 6 दिया गया है, ब्लूटूथ 5.3, एन एफ सी जो है यहाँ पे दिया गया है। हाँ, इसके अंदर अंडर डिस्प्ले जो फिंगरप्रिंट सेंसर जो दिया गया है वो हालांकि बहुत ही विजिबल नहीं, मतलब बहुत ही शानदार काम यहाँ पे नहीं करता। जो डिस्प्ले के अंदर देखने को जो मिला है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर, वो बहुत ही बढ़िया जो है यहाँ पे काम नहीं करता। तो ये चीज़ जो है मुझे डाउनग्रेड लगी है फ़ोन के अंदर। बाकी फ़ोन काफ़ी कमाल का है, अच्छा कैमरा मिलता है, बैटरी बैकअप अच्छा मिलता है, I P sixty seven rater मिलता है, आपको एल्यूमिनियम फ्रेम जो है देखने को मिलता है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है। और प्राइस की अगर मैं बात करूँ, इसकी प्राइस अभी फ़िलहाल पिस्तालीस हज़ार रुपये है, जो कि आने वाले दिनों के अंदर भी और भी कम होने वाला है। तो अगर आपको बाय करना है तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, आप बाय कर सकते हो। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और चैनल में पहली बार आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को इनेबल कर देना। मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर।